दोस्तो लड़कों का किस्मत अच्छा रहता है लेकिन लगता है कि शायद यहाँ का गुड़ किस्मत उनका अपी चानल चोड़ती ही क्योंकि इन दोने वीडियो फिटोज को देखने से ये बात साबित हो गई दोस्तो अब इस वीडियो फिटोज को देखने के बाद एक बात तो साबित होई जाएगा कि पापा की परियों के सवारी के उपर लॉंडों का बैटना आसान नहीं हो सकता है दी इसके बहुत जूद भी हमारे लॉंडे हिम्मत करके पापा की परियों के सवारी के उपर चड़ कर उनके उपर सवारी करने के खोशिश करते हैं तो हालात बत से बत्तर बन जाती है दोस्तों अब इस गोल मटल आत्मा के बारे में भी एक कहानी सुनगी लीजी लगता है कि ये गोल मटल आत्मा हद से ज़्यादा ही शरापी ली थी और शरापीने के बाद जब आत्मा गाली के उपर बैठने की हमत कर बैटा तो इसी दाग घटर में जागी रहा ओ नौ दोस्तों अब इस ट्रक वाले ने तो सारे एक्सिडेंट के रेकॉर्डी तो ड़े क्योंकि एरपोर्ट में देखे इसने कैसी हरकत कर डाली इसने एरपोर्ट में कड़ी हुई प्लेन के रडार को ही तो डाला अब सोचने वाली बात यह कि आखिरे प्लेन उड़ पाएगा या नहीं और उड़ने के बाद कहीं रास्ता बटक ना जाए दोस्तों अब ये बंदा अपने कार के डिके में कुछ सामान रखने के बाद लगता है कि शायद दूसरे सामान को लेने के लिए वहाँ से चला जाता है लेकिन इसने आपर एक गलती कर दी दी और गलती है थी कि गाड़ी के अंदर से हैंड बेक लगाना जोरी नहीं समझा दोस्तों अब यहाँ के हालात भी कुछ ऐसे ही थे जैसे ये बंदा कार से हुतरा तो गाड़ी के अंदर से हैंड बेक लगाना जोरी नहीं समझा लगता है कि आज इस बंदे का लग बहुत ही अच्छा था क्यों क्योंकि आज बंदा बहुत बड़े हाथसे का सिकार बनने से बाल बाल बच गया दोस्तों अगर आप ऐसे सचुएशन में भी गाड़ी के अंदर हैंड ब्रेक लगाना ज़रूरी नहीं समझोगे तो यहाँ पर किसी की भी जान जा सकती है तो अगली बार सोच मचकर गाड़ियों के सर्विस करना और सर्विस करने से पहले यह चक जरूर कर लेना की गाड़ी के अंदर हैंड ब्रेक लगाया है की नहीं लगाया है दोस्तो यहाँ पर तीन चार बंदे बस्टैंड बिकड़ी होकर बस का इंतजार कर रहे थे लेकिन शाहिद ने पता नहीं था कि आज इनका सामना उस बस ड्राइवर से होने जा रहा है जो इनके होश उड़ाने वाला था अब दोस्तो आप लोग कमेंट करना की इस देशे बस ड्राइवर के साथ आप बस के अंदर बैट के ट्राइवर करना पसंद करोगी या फिर नहीं दोस्तो यह होता है जब आप अपने गाड़ी के अंदर हैंडब्रेक लगाना जोरीने समस्ते या फिर खिनी कारणों के चलते उसको भूल जाते हैं तब हालात बत से बत्तर हो जाते हैं इसलिए जब को भी आप अपने गाड़ी को रोड़ पर खड़े करने के बाद चले ज पचेगी और रोड सुरक्षित बे रहेगा दोस्तो आजकल हमारे लोड़े पर योगे साथ रहे रहे कर उनके ही आदोतों का सिकार बन चुके हैं क्योंकि यहां पर इस बंदे ने हरकत यह सी कर डाली आप यहां देखी सकते हैं इस बंदे को जो अपने साथ लेकर आई सामन को ही पर चोड़ कर चला गया तो चली दोस्तों आज को लिमें इतना ही मिलते हैं अगली बार एक और नहीं ऐसे ही मिजदा लोड़े के साथ तब तक लिए हमेरे साथ बने रहे रहे ना एंड टेक केर बाबाए